सो हेलो एवरीवन, तो सीआईएसएफ यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स ने यहाँ पर कई सारी वैकेंसीज़ के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। कौन सी पोस्ट्स हैं ये, कब इसके लिए अप्लाई करना है आपको, कौन सी लास्ट डेट रहने वाली है, क्या सैलरी रहने वाली, सारी डिटेल्स इस वीडियो में बताने वाला हूँ आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैं आपको बता दूँ कि सीआईएसएफ के मैं पहले ही कई वीडियो डाल चुका हूँ प्रीवियस ईयर के, खासकर जो ट्रेड्समैन का जो एग्जाम वगैरह थे ना, उनके प्रीवियस ईयर के पेपर में डाल चुका हूँ और आपको देखने तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में भी आ रहा होगा, वहाँ पर आपको वो मिल जाएगा। तो अभी देखते हैं कौन से, पहले तो इसका जो ओपनिंग डेट और क्लोजिंग डेट यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ पहले पेज पे। ओपनिंग डेट यानी तेईस सितंबर से आप इसका एप्लीकेशन चालू हो चुका है और बाईस अक्टूबर तक इसका एप्लीकेशन बंद हो जाएगा, बाईस अक्टूबर तक, यानी इन दो डेट्स के बीच तक आप अप्लाई कर सकते हो। मैं पहले बता दूं ये ऑल इंडिया वैकेंसी है, यानी कहीं से भी आप आते हो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और मैं बात करूं तो ये कौन सी पोस्ट के लिए है, तो ये कई सारी पोस्ट हैं जिसमें कि कई सारी ट्रेड्स आती हैं, तो ट्रेड्समैन ये है, ठीक है, कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए वैकेंसी है। कई सारी पोस्ट हैं जैसे कि इसमें कि कुक है, cobbler, barber, washerman, carpenter, sweeper, painter, ये सारी पोस्ट जो है आपको इसमें मिल जाएंगी। अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो सैलरी आपकी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार सौ के बीच में रहेगी, यानी लेवल थ्री पे मैट्रिक्स इसमें रहेगा, यानी कि जो भी आपकी पोस्ट होगी उसी के हिसाब से यहाँ पर आपको जो है सैलरी दी जाएगी। अलग अलग वैकेंसी के लिए, अलग अलग ट्रेड्स के लिए जितनी यहाँ पर वैकेंसीज निकाली हैं, पोस्ट निकाली हैं, वो अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हो। ये पूरा चार्ट है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर आपको जो चीज़ नोट करनी है कि सिर्फ आप इसके लिए एक ही ट्रेड के लिए, एक ही ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो trade test, written test of all trades will be conducted at various locations on same time, यानी कि एक ही सारी ट्रेड्स के लिए एक ही दिन अलग अलग जगहों पर ये इसकी जो है आपका रिटन टेस्ट और ट्रेड टेस्ट होगा। तो जाहिर सी बात है आप सिर्फ एक ही के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है कि आपको जब फिल करें फॉर्म तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। अब मैं बता दूँ ये जो फॉर्म है वो ऑफलाइन है, तो ऑफलाइन है तो आप कहीं आपको भेजना पड़ेगा, तो एड्रेस भी देख लेते हैं कैसे। और मैं बता दूं कि इसके लिए जो डेट ऑफ बर्थ एलिजिबिलिटी वो है अट्ठारह से लेकर तेईस, मिनिमम अट्ठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम तेईस साल तक। आप कौन से डेट को देखते हुए आप इसको इवेल्युएट करेंगे अपनी डेट ऑफ बर्थ, तो ये एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस को आपको देखना है कि आप अठारह और तेईस के बीच में हैं कि नहीं। अगर नहीं है तो नहीं अप्लाई कर पाएंगे, अगर हैं तो बिल्कुल आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर मैं बात करूं कि इसमें क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, तो फिजिकल होगा, पीटी, ठीक है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, उसके बाद रिटन टेस्ट, ट्रेड टेस्ट और मेडिकल वगैरह इसमें आपका होगा। इसमें आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा, जो एस सी एस टी है कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको पाँच साल का यहाँ पर अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन मिलेगा, और जो ओ बी सी से हैं उनको तीन साल का। अब मैं अगर बात करूँ कि इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सिर्फ टेंथ पास मांगा गया है। टेंथ पास सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास आईटीआई है, अगर आप उसके साथ अप्लाई करते हो तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। सिर्फ स्वीपर एक ऐसी पोस्ट है जिसमें कि किसी को प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी, सारे टेंथ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं और सबको इक्वली ट्रीट किया जाएगा। जितनी बाकी अगर ट्रेड्स हैं, barber, boot maker, cook, carpenter, इनमें जो आईटीआई जिस ट्रेड से आपने कर रखा है उसी से कोशिश करें कि अप्लाई करें। जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर कुक से किया है, कुक आईटीआई, तो आप उसी के लिए अप्लाई करें तो इसमें आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी।
अब जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये ऑफलाइन है, ऑनलाइन तो है नहीं, तो इसके लिए आपको कहीं पे पोस्टल एड्रेस बनवा के कहीं पे भेजना पड़ेगा। तो ये आपके सारे एड्रेस दिए हैं। अब आपको करना क्या, ध्यान से सुनिएगा। पहली बात तो इसमें सौ रुपये की आपको फ़ीस भर, भरनी पड़ेगी अगर आप जनरल कैटेगरी या फिर ई डब्ल्यू एस से आते हो, अगर आप या फिर ओ बी सी से भी आते हो। अगर आप सिर्फ एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तभी आपको यहाँ पर कोई भी फ़ीस पे नहीं करनी पड़ेगी। और अगर आप एस सी एस टी हो, एक्स सर्विस मैन है, तो आपको फ़ी नहीं पे करनी पड़ेगी। और आप और किसी कैटेगरी से, जनरल, ओ बी सी या फिर और किसी से, तो यहाँ पर सौ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। अब कैसे भेजना है वो ध्यान से देख लेना। अपना पहले तो ये सारे यहाँ पर स्टेट्स के नाम लिखे हुए हैं, चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, सारे यहाँ पर स्टेट्स लिखे हुए हैं। अपना देख लेना कहाँ पे है। जैसे मान लेते हैं कि आपका ये है मध्य प्रदेश में, ठीक है, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में। तो आपको देखिए दो एड्रेस यहाँ पर दिए गए हुए हैं। एक तो ये एड्रेस दिया गया है D I G C S F वगैरह, और ये civic centre Bhilai pin number ये दिया है। तो ये दो एड्रेस का आप, आपको ये माइंड में आएगा कि कहाँ पर आपको भेजना है। दोनों एड्रेस यहाँ पर पड़ेंगे, ये आपका बाहर पड़ेगा। जो आप पहले तो आपको डी डी बनवानी पड़ेगी, ठीक है, डी डी इस नाम की बनवानी पड़ेगी जो बीच में दिया ना, deputy commandant D D O C S F C Z. तो इस नाम की आपको पहले डी डी बनवानी पड़ेगी, डिमांड ड्राफ्ट बनवाना पड़ेगा। डिमांड ड्राफ्ट बनाने का पाँच रुपये ऐसा कुछ फ़ीस लेगा, लेकिन आपको सौ रुपये तो पे करना ही पड़ेगा जो कि फ़ीस के तौर पर। तो उसके बाद आपको ये बाहर लिखना पड़ेगा उसके पोस्टल स्टाम्प के, और ये जो है उसके अंदर लिखना पड़ेगा, यानी कि पहले आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे जाएगा, उसके बाद जो है यहाँ पे जाएगा। और बीच वाला मैंने बता ही दिया है क्या है, इसके नाम की आपको डीडी बनवानी है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और अगर इसके रिगार्डिंग प्रिपरेशन चाहते हो तो बता देना। जिस जिस हिसाब से मुझे लगेगा कि बहुत लोग अगर डिमांड कर रहे हैं तो मैं इसकी भी प्रिपरेशन जो है चालू करवा दूंगा। cisf tradesman के प्रीवियस ईयर के पेपर मैं पहले ही डाल चुका हूँ और डाल दूंगा, और इसके रिगार्डिंग और प्रिपरेशन जो है मैं करवा दूंगा अगर आप लोग को चाहिए तो, ठीक है। और ऐसी वीडियोस के लिए जिसमें कि मैं आपको डेली इस बेसिस पे बताऊंगा कि कौन सी वैकेंसी आई है जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो ऑल इंडिया लेवल पे, तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना, और वीडियो पसंद आई लाइक करना, शेयर करना। धन्यवाद।